Tokyo Olympic में गोल्ड मेडल जीतने के बाद नीरज चोपड़ा को राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद से लेकर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और यूपी के सीएम योगी आदित्यनाथ ने बधाई दी है। वहीं हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर ने हरियाणवी अंदाज में नीरज चोपड़ा को बधाई देते हुए कहा है कि हरियाणा के छोरे ने टोक्यो में लठ गाड़ दिया। और कांग्रेस सांसद राहुल गांधी और प्रियंका गांधी समेत कई नेताओं ने भी नीरज चोपड़ा को बधाई दी है। दोस्तों, इन्हें सिर्फ बधाई संदेश ही नहीं दिए जा रहे हैं बल्कि बड़े बड़े इनामों की घोषणा भी की जा रही है। तो सबसे पहले इस इनाम की शुरुआत हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर ने की। हरियाणा राज्य सरकार की तरफ से छह करोड़ रुपए और क्लास वन की नौकरी देने का ऐलान किया गया है। इसके बाद पंजाब के मुख्यमंत्री अमरिंदर सिंह ने भी नीरज चोपड़ा को दो करोड़ रुपए देने का ऐलान किया है। इसके बाद मणिपुर सरकार ने भी नीरज चोपड़ा को एक करोड़ रुपए देने का ऐलान किया है। इसके बाद I P L team Chennai Super King ने भी नीरज चोपड़ा को एक करोड़ रुपए देने का ऐलान किया है। इसके बाद बी सी सी आई ने नीरज चोपड़ा को एक करोड़ रुपए देने का ऐलान किया है और टोक्यो ओलंपिक में तमाम खिलाड़ियों को सम्मान देने का भी ऐलान किया है, जैसे चानू और रवि दुनिया को पचास पचास लाख रुपए देने का ऐलान किया है और सिंधु और बजरंग पुनिया को पच्चीस पच्चीस लाख रुपए देने का ऐलान किया है। इसके बाद इंडिगो कंपनी की तरफ से पूरे एक साल के लिए फ्री फ्लाइट टिकट देने का ऐलान किया गया है। यह स्पेशल स्कीम आठ अगस्त से लेकर अगले सात अगस्त तक जारी रहेगा। इसी बीच महिंद्रा ग्रुप के चेयरमैन आनंद महिंद्रा ने नीरज चोपड़ा को Mahindra X U V seven hundred gift का ऐलान किया है और अभी तक नीरज चोपड़ा के लिए कुल नौ करोड़ रुपए का इनाम घोषित किया जा चुका है और आने वाले समय में यह और भी बढ़ सकता है। दोस्तों, आपको बता दें कि टोक्यो ओलंपिक में गोल्ड मेडल जीतकर इतिहास रचने वाले नीरज चोपड़ा ने अपना गोल्ड मेडल दिवंगत एथलीट मिल्खा सिंह को समर्पित किया है। तो दोस्तों, आपको यह वीडियो कैसी लगी मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा और अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के बीच में शेयर करिएगा, क्योंकि मैं इसी तरह की वीडियो अपने चैनल पर।